Hi guys, welcome back to my channel.
तो आज हम बनाएँगे मेथी मटर मलाई। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन लेंगे और इसमें वन कप फ्रेश हरी मटर लेंगे और one four teaspoon sugar, one four teaspoon salt डालेंगे और ढककर फाइव मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर बॉईल करेंगे। आफ्टर फाइव मिनट ये देखिए ये पक चुके हैं। आप यहाँ पर फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। अब दूसरे पैन में हम पानी डालेंगे और इसमें वन कप ग्रीन मेथी लीव्स डालेंगे और इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून शुगर और वन फोर टीस्पून सॉल्ट और इसको भी हम ढक कर फाइव मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। आफ्टर फाइव मिनट ये देखिए ये अच्छे से कुक हो चुकी है तो इसको हम स्टेन कर लेंगे। अब एक पैन लेंगे और इसमें वन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और दो स्लाइस किए हुए अनियन डालेंगे और इसको अच्छे से एक बार चला लेंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून कैश्यू नट्स और वन टेबलस्पून खीरे के बीज डालेंगे और इसको एक दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएँगे। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब इसमें वन फोर कप पानी का डालेंगे और इसको एक बार चला लेंगे। अब इसको ढक कर फाइव मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। आफ्टर फाइव मिनट चेक करते हैं तो देखिए ये अच्छे से कुक हो चुका है। इसको ठंडा करेंगे और एक ब्लेंडर जार में शिफ्ट करेंगे और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए इसका बारीक पेस्ट हमने बना लिया है। अब फिर से एक पैन लेंगे और इसमें वन टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। आप कोई भी ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें डालेंगे वन टीस्पून ज़ीरा और इसमें हमने जो पेस्ट बनाकर रखा था वो डालेंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें डालेंगे दो ग्रीन चिलीज़ बारीक चॉप की हुई और इसको भी एक दो मिनट के लिए पकाएँगे। अब हम इसमें सॉल्ट डालेंगे according to taste, sugar one four teaspoon, garam masala half teaspoon, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून और Kashmiri red chilli powder half teaspoon. इसको अच्छे से चलाएँगे।
अब इसको हम ढककर लो फ्लेम पर कुक करेंगे फाइव मिनट के लिए। आफ्टर फाइव मिनट ये देखिए, ये अच्छे से कुक हो चुका है और इसमें ने घी भी रिलीज़ कर दिया है। अब इसमें बॉईल किए हुए मटर डालेंगे और इसको चलाएँगे। फ्लेम को लो ही रखना है। अब इसमें बॉईल की हुई मेथी लीव्स भी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे इसकी कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक कर एक दो मिनट के लिए पकाएँगे लो फ्लेम पर। आफ्टर टू मिनट चेक करते हैं तो देखिए ये अच्छे से पक चुका है। इसको एक बार चला लेंगे। अब इसमें डालेंगे one four cup fresh cream या आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी है। टेम्परिंग के लिए हम एक पैन में वन टेबलस्पून देसी घी लेंगे। जब ये अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट हाफ़ टी स्पून। इसको एक दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे Kashmiri red chilli powder half teaspoon और अब फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और इसके ऊपर पोर करेंगे, इसको मिक्स करेंगे। तो लीजिए हमारी मेथी मटर मलाई बनकर रेडी है। इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.